आज मैं आपको सिखाऊंगी आधा किलो मैदे से आप कितने सारे स्टफ़ बन तैयार कर सकते हैं। ये केमिकल फ्री भी होते हैं और बेकरी के बन से ज़्यादा जायकेदार भी होते हैं। यहाँ आप चाहें तो प्लेन बन भी इसी प्रोसेस से बना सकते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले जिन्होंने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी जल्दी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जनाब, आज हम बना रहे हैं चिकन स्टफ़ बन। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास है आधा किलो मैदा, इसको हम छान लेंगे। अब यहाँ मैं इसमें शामिल करूँगी वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून नमक, यानी कि हम इसमें शामिल कर रहे हैं डेढ़ टी स्पून नमक। टू टेबल स्पून हम चीनी लेंगे बारीक पिसी हुई। वन टीस्पून ईस्ट पाउडर लेंगे हम। बन की डो को गूंदने के लिए दूध इस्तेमाल करेंगे। दूध आपने नीम गर्म शामिल करना है इसके अंदर। तो यहाँ मैं लूँगी डेढ़ कप दूध, तकरीबन एक पाव बन जाता है। आप चाहें तो पानी में भी गूंद सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा होगा कि दूध में बनाया जाए तो बन बहुत मज़े के बनते हैं। आधा कप इसमें और शामिल करेंगे। चलिए अब हम इसको बाउल से निकाल लेंगे, थोड़ा सा मैदा छिड़क लेंगे। अब यहाँ पे हमने अपनी डो को अच्छे से तकरीबन 10 मिनट तक हमने इसकी गुंदाई करनी है, ताकि इसके अंदर से जितने भी एयर है वो निकल जाए और जो हमने ईस्ट डाली है वो भी अच्छे से इसमें मिक्सअप हो जाए, उसके दाने ना हो। वो बड़ा बुरा टेस्ट लगता है मुंह में आते। तो यहाँ हमने 10 मिनट तक इसकी गुंदाई करनी है, इसको खींच खींच के। जितने अच्छे तरीके से आपकी डो गुंदी हुई होगी उतना ही अच्छे आपके बन बनेंगे। यहाँ आप देखें मैं किस तरह से डो को स्ट्रेच कर रही हूँ। सेम इसी तरह मेथड से आपने करना है ताकि हमारी डो अच्छे से गुन जाए। 10 मिनट तक आपने इसी तरीके से इसकी गुंदाई करनी है अच्छे से। यहाँ मुझे मैदे को गूंदते हुए 5 मिनट हो चुके हैं। इसी तरीके से सेम मेथड आपने अप्लाई करना है। हम 5 मिनट और गूंदेंगे इसको। देखिए हमारी ये जो डो है कितनी ज़बरदस्त स्ट्रेच हो रही है।
यहाँ पर मुझे इसको गूंदते हुए पूरे दस मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं ज़रा भी इसमें दाना नहीं आ रहा है। कितनी ज़बरदस्त ये मैं खींच रही हूँ तो इसको अच्छ हो रही है। तो इसी तरह से हमने इसको फाइनली गूंदना है। ये बिल्कुल ऐसे मालूम हो रही है जैसे च्युइंगम। तो चलिए अब इसको हम रेस्ट देंगे। तो यहाँ पर हम इसमें टू टेबल स्पून ऑयल लेंगे। इस तरह से ऊपर लगा देंगे हम इसके। अगर सर्दियों में आप ये बन बना रहे हैं तो एटलीस्ट आपने इसको दो घंटे के लिए रखना है और अगर गर्मियाँ हैं तो एक घंटे में ये अच्छे से हमारा खमीर इसका ऊपर आ जाएगा और ये फूल जाएंगे बन। और इनको आपने ऐसी जगह रखना है जहाँ गर्माई हो। जब तक कि इसका डबल साइज़ ना हो जाए आपने वेट करना है। तो अब हम इसको कवर कर देंगे। तो यहाँ मैंने इसको कवर कर दिया है। अब आपसे मिलते हैं दो घंटे के बाद। तो यहाँ पर पूरे दो घंटे हो चुके हैं। अब हम अपनी बन की डो को चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह ज़बरदस्त, देखें इस पर कितना अच्छे से ये फूली है, कितना अच्छे से सारा इसका खमीर ऊपर आ गया है। तो चलें अब बन बनाना शुरू करते हैं। इसको हम एक दफ़ा और अच्छे से गूंद लेंगे। अच्छे से स्क्रैच करना है। अब यहाँ आपने जिस साइज़ के भी बन बनाने हैं आप उनको कट कर लीजिए। यहाँ मेरे छः बन तैयार होंगे। अब मैं इनके पेड़े बना लूँगी। इसी तरह से हम अपने सारे पेड़े तैयार कर लेंगे। यहाँ पर व्यूअर्स हमारे बन के पेड़े रेडी हो गए हैं। अब हम तैयार करते हैं चिकन की stuffing. तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ चिकन की stuffing तैयार करते हैं। यहाँ मेरे पास है एक बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटे साइज़ की प्याज जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, और यहाँ जो आपको रेड नज़र आ रहे हैं ये रेड कैप्सिकम है, इसको भी हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। ये तमाम ingredients मैं यहाँ पैन में डालूंगी। हमने सिर्फ यहाँ पर इस तमाम सब्ज़ी को जो है सौते करना है, ओवर कुक हरगिज़ नहीं करना है और ना ही इसमें किसी किस्म का कोई ऑयल शामिल होगा। विदाउट ऑयल हमने इसको सौते करना है। बस ज़बरदस्त किस्म की इसमें से खुशबू आ रही है प्याज और शिमला मिर्च की, हरी मिर्च की। तो अब इस टाइम हम मेरे पास यहाँ पर है एक कप श्रेड की हुई चिकन, वन टेबल स्पून टिक्का पाउडर, थ्री टेबल स्पून के करीब दूध, वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर हम इसमें डालेंगे। बिल्कुल लो कर देंगे हम फ्लेम को यहाँ पर और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ कॉर्नफ्लावर हमारी चिकन और सब्ज़ी को अच्छे से कंबाइन कर देगा।
चिकन पहले से बॉयल थी, सब्जियां हमारी बिल्कुल बारीक चॉप की हुई हैं, तो इसमें इतना ज़्यादा कुकिंग टाइम नहीं है। बस सिर्फ और सिर्फ आपने इसको मिक्स करना है अच्छे से। यहाँ पर ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है, तमाम मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हमने इसको ठंडा करना है। जैसे ही ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा हम इसकी बन में फिलिंग करेंगे। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ। हमारी ये चिकन की स्टफिंग तैयार हो चुकी है और ठंडी भी हो गई है। तो आप इसको देखें कितनी ड्राई है, ज़रा भी इसमें मॉइस्चर नहीं है। अगर नमी होगी इसके अंदर तो हमारे बन का मज़ा नहीं आएगा अंदर से ना, तो आपने ये कोशिश करनी है कि बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ देखें हमने बन के पेड़े बनाए थे, कितने अच्छे से ये फूल गए। तो इसी तरह से हम इस एक एक करके बन को बेलेंगे। यहाँ मैं हल्की सी डस्ट करूँगी मैदे की। अब यहाँ हम अपने बन को वन बाय वन बेलेंगे। देखें आपने ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ज़्यादा पतला। इसी तरह तमाम बन की डो को तैयार कर लेंगे। अब यहाँ हम स्टफिंग भरेंगे। चिकन की मेरे पास वन टीस्पून स्टफिंग है, जिसे मैं बिल्कुल सेंटर में रखूँगी। यहाँ मेरे पास पिज़्ज़ा चीज़ है, जिसमें चेडर और मोज़रेला दोनों शामिल होती है। मार्केट से आपको पिज़्ज़ा चीज़ के नाम से किसी भी स्टोर से मिल जाएगी। ये शामिल करेंगे। अब इसे चारों साइड से फोल्ड कर देंगे कि कोई भी होल ना रहे और ऐसे ट्विस्ट करें कि इसकी नॉट अंदर प्रेस कर दें। हल्के हाथों से आपने करना है और अच्छी तरह से इसको पैक कर देना है। इस बात का ख्याल रखना है कि ये बाहर से निकले नहीं। फिर इसे रीशेप कर लें। यही सेम प्रोसेस बाकी buns के साथ भी करना है और इसी तरह से हम सब तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे तमाम बन रेडी हो चुके हैं। इनको हमने नॉन स्टिक की ट्रे पे रख दिया है। अब मैं यहाँ पर हल्का हल्का दूध लगाऊंगी ऊपर से। अब यहाँ मेरे पास है वाइट सीड्स, सफ़ेद तिल, ये हम लगाएंगे। जितने आपको पसंद हो आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
अब हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे, जब तक हम अपना ओवन रीहीट कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इसको रखेंगे 180 डिग्री सेल्सियस पर तकरीबन 30 मिनट्स के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त बन हमारे तैयार हैं। यहाँ पूरे 30 मिनट्स में हमने इसको निकाला है। तो यहाँ पे व्यूअर्स मेरे पास बटर है, मैं इसको इसके ऊपर अच्छे से कोट कर रही हूँ। वाह वाह, बहुत ही ज़बरदस्त ये बन हमारे फूले हैं और बटर की टॉपिंग करने से इसका रंग कितना खूबसूरत लग रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ कि अंदर से कितना ज़बरदस्त है। तो ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं। यहाँ गरम इतने हो रहे हैं कि मुझसे तोड़े भी नहीं जा रहे। और स्टफिंग देखें आप अंदर से कितनी ज़बरदस्त हुई है और ये देखें कितने ज़बरदस्त अंदर से ये बेक हुए हैं हमारे। बहुत ही आला, मुझसे तो सब्र नहीं हो रहा, मैं तो इसको आपको टेस्ट करके बताती हूँ। हम्म, आला भाई, बहुत आला, एकदम सब कुछ परफेक्ट है और इतने सॉफ्ट हैं जैसे मुंह में जाते ही घुल जाएं। और अंदर जो मसाला हमने इसमें स्टफिंग की है चिकन की और शिमला मिर्च, ज़बरदस्त फ्लेवर आ रहा है। दी एंड है भाई, दी एंड। रेसिपी को ट्राई करना तो ज़रूरी बनता है। वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स में ज़रूर शेयर करें। Afshan Ka Dastarkhwan से अफशां को दीजिए इजाज़त। फिर हाजिर होंगी मज़ीद मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। फिर हाजिर होंगी मज़ेदार रेसिपी के साथ। अफशां को दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें और अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। फ़ी अमान अल्लाह।